हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel AR Resolution पे। आज की वीडियो में हम Urine Culture Test के बारे में जानेंगे। बट Urine Culture Test के बारे में जानने से पहले हम एक बार यूरिनरी सिस्टम के बारे में जान लें थोड़ा सा, क्योंकि जो Urine Culture Test हम कराते हैं वो हम कराते हैं जो हमारे यहाँ जो हमारे यूरिन पास होता है उसमें कोई बैक्टीरियल बैक्टीरियल या जैम ग्रोथ तो नहीं है, वो चेक करने के लिए हम Urine Culture Test कराते हैं। तो उससे पहले हम एक बार यूरिनरी सिस्टम के बारे में जान लेते हैं। यूरिनरी सिस्टम में मेनली क्या होता है, किडनी, यूट्रस, ब्लैडर और यूथ्रा जो है आते हैं। किडनी जो है वो हमारी बॉडी से वेस्ट, वेस्ट जो ब्लड बॉडी फ्लूइड्स होते हैं उनको निकालती है, वेस्ट वाटर जो होता है, फ्लूइड जो होते हैं उन सबको बाहर निकालती है। मेनली जो इन्फेक्शन होता है, यूरिन इन्फेक्शन जो होता है वो यूट्रस या फिर ब्लैडर में पाया जाता है। और ये जो इन्फेक्शन होता है एंटीबायोटिक के थ्रू निकाला जा सकता है, बट कई बार होता है जो इन्फेक्शन होता है वो एंटीबायोटिक के थ्रू कंट्रोल नहीं किया जाता है, तो उस कंडीशन में Urine Culture Test कराया जाता है ताकि जो, जो एंटीबायोटिक जो जर्म्स और बैक्टीरियल्स हैं उनमें कितनी ग्रोथ हो रही है वो चेक की जा सके। उस कंडीशन उसके लिए हम जो है Urine Culture Test कराते हैं। जो what is a normal, normal range of urine culture result. Urine culture जो है वो नॉर्मल रेंज क्या होती है उसकी ten thousand to one lakh colonies oblique M L जो है इसकी नॉर्मल रेंज होती है। But if it shows above one lakh clone, clo, colonies oblique P M, but अगर ये अबव होती हैं वन लाख कॉलोनाइज पी एम से, then it means that the urinary infection is prevalent and some corrective action need to be take. अगर ये अबव होती है वन लाख से कॉलोनीज पी एम होती हैं तो क्या होता है यूरिनरी, यूरिनरी इन्फेक्शन जो है, यूरिन इन्फेक्शन जो है वो हो सकता है। फिर आता है which time urine is best for urine culture. Urine culture के लिए हमें किस टाइम का यूरिन देना चाहिए जो बेस्ट होता है, तो उसके लिए हमें मॉर्निंग का जो फर्स्ट यूरिन होता है वो देना चाहिए। और जो मॉर्निंग का हम जो फर्स्ट यूरिन देते हैं वो भी हमें उसका सैंपल जो है लैब में आधे घंटे के अंदर, आधे घंटे के अंदर जो है देना चाहिए अपना सैंपल टेस्ट के लिए। Urine culture जो टेस्ट है उसकी रिपोर्ट किस तरीके से हम समझ सकते हैं। Urine Culture Test में जो फर्स्ट है नेचर ऑफ सैंपल दिया जाता है, जो कि अगर यूरिन का टेस्ट, टेस्ट है तो यूरिन आएगा। डेट ऑफ सैंपल दिया जाता है, जिस डेट को आपने सैंपल दिया है। डेट ऑफ रिपोर्ट दी जाती है, जिस दिन आपको रिपोर्ट मिल रही है। Urine culture जो टेस्ट होता है इसकी रिपोर्ट का जो है प्रोसीजर 48 आवर्स का होता है। इसकी जो रिपोर्ट रिलीज़ की जाती है वो 48 आवर्स में की जाती है, क्योंकि जो यूरिन होता है उसमें देखा जाता है फोर्टी एट आवर्स में बैक्टीरियल्स और जर्म्स की जो ग्रोथ है वो हुई है या नहीं हुई है, और अगर हुई है तो कितनी हुई है, उस पर कौन सी एंटीबायोटिक वर्क करेगी, ये सब हमें Urine Culture Test में पता चलता है। इफ़ इन केस मान लीजिए कि कोई ग्रोथ नहीं है तो रिपोर्ट में नो ग्रोथ मेंशन हो जाएगा।